नमस्कार सातियों आज एक नए वे से पढ़ते हैं अपन टोपिक अगला आरपेसी फर्सक्रेट की जो श्री चला रखे हैं अपने उसमें अपने दो तिन वीडियो और बनाएंगे और उसके बाद में अपन एक टेस्ट लेंगे जो कि संडे या मंडे तक होगा तो पहले आपको बता दूँ कि संडे या फिर आपके मंडे आप संडे का मानगरी चलें संडे को आपका एक टेस्ट होगा जिसमें करीवन सोय क्यूशन होंगे जो टेक्सोनोमी पूरी उनिट को कवर करेंगे अब तक अपने जो भी पढ़ा टेक्सोनोमी के अंदर उनसे प्लस मानलो सेलेबस में कोई पॉइंट छूट गया हो कोई एक आदा वर्ड भी छुट गया हो तो उसको अपन क्या करेंगे उस टेस्ट पेपर के अंदर इंक्लूड कर लेंगे क्यूशन के रूप में सारा फॉर्मिट आ जाएगा करने का मतलब तो जो चार-पांच क्यूशन ऐसे भी हो सकते हैं जो आपको नहीं है नहीं मिले हों बाकि सारे क्यूशन आपको लगए वीडियो में ही मिल जाएंगे तो इन वीडियो के नोट्स वगर आपने देखे हो सारे समझे हों तो आपका काम हो जाएगा इसलिए आप संडे को किसर पेपर डाल देंगे और आपको इसके क्या करने है अंसर डालना है ठीक है अभी आज जो कि मोसम ऐसा ही है एक तुफान आ रहा है तो लाइट नहीं है सुबसे तो यहाँ पर इस रूम के अंदर तीस रूम में इनवेटर है उस रूम के अंदर मैं इस देश से थड़ सा वीडियो बना रहा हूं जहाँ पर अब मैंने सेट अब कर रखा बोर्ड बगर आगा वहाँ पर लाइट की विवस्ता नहीं होने की वज़े से वीडियो नहीं बन बारा पर आपको तो कंट्रेट सी हो वो कंट्रेट यहां से आपको मिल रहा है जो आपको मिल जाएगा तो वैसे कोई दिकत नहीं है अगला जो टोपिक है अपना उस टोपिक का नाम है हर्बेरियम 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 भी बोलते हैं हर्बेरियम भी बोलते हैं देखो हर्बेरियम या हर्बेरिया नाम से पता जल रहे हैं आपर हर्ब का मतलब क्या होते हैं हर्ब शर्ब प्लांट इनको अपन किसमें सामिल करते हैं अपने को planty kingdom वाले में आते हैं मतलब plants है तो ऐसा बोल सकते हैं कि पादपों का संग्राले पादप का संग्राले क्या कलाता है हर्बेरियम कलाता है बहुत सरल टोपिक है द्यान से समझना सारी point एकदम से आपको point to point पर बताऊंगा और clear हो जाएंगे साथ साथ में आप notes बनाते रहना इस हर्बेरियम सब्द का तो सबसे पहले उप्योग किया था वो किया था किसने केरोलस लीनियस ने केरोलस लीनियस सब्द साथ पहले भी आया है आपको याद आनाची के केरोलस लीनियस से समझने तो और क्या बात रही होगी तो केरोलस लीनियस ने क्या किया इस सब्द का सबसे पहले प्रियोग किया ठीक है सबसे पहले जो हर्बेरिया है वो जो फर्स्ट हर्बेरिया कहां बनाया गया या कहां बना था पाधवबव का संग्रय कहां हुआ था और वह वा था university of university of पाधवा कहां है इटली आपको गर याद है तो यह पाधवा शब्द महां भी आया था जहां अपने क्या पड़ा था अपने पड़ा था बोटनिकल गार्डन पहला बोटनिकल गार्डन सबसे पहले सुरुवात वे थी, वो पूरे विश्वा के अंदर सबसे पहले था, पादवा, दुआ बोला था ना अपने, दुआ सबसे पहले दुआई करते हैं, तो इस तरह से ये सबसे पहले हर्बेरियम भी वही बनाता, पादवा, अब देखें जो हर्बेरियम है, उसके अंदर करते क्या हैं, हर्बेरियम के अंदर देखो, सुस्क, या ड्राई बोल सकते हैं, उसके बाद में परीरक्सित, या बोल सकते हैं, प्रिजर्वड, स्पेसिमेल का क्या करते हैं, इनका कलेक्शन किया जाते हैं, और फिर उनका classification करके सोध में काम में लेते हैं मतलब कोई सुस्क है ड्राइ है प्लांट को सुखा कर उसको preserve करके preserve मतलब कि उसको बैक्टिरियल कोई fungal है और डिजी जिज ना लगे उसको सुरुकसित कर लिया परिरुकसित कर लिया जैसा भी उसका माद्दे मैं उसमें करके जो भी स्पेसिमेंट का अपनने कलेक्शन किया है उसका कलासिफिकेशन करते हुए आगे जाकर उस पर सोध के लिए काम में लेना उस पर किसी भी परकार की रिसर्च करना ये क्या है हर्बेरियम की परिवासाइक परिवासे हर्बेरियम का मैन मोटो है या हर्बेरियम काम क्या आता है वो बात है ठीक है अब और बात हैं देखें जाए तो हर्बेरियम को अपने कहां कहां काम में ले सकते हैं आपको किसी भी टॉपिक का क्या करना है, सोध करना है, आपको किसी भी प्लांट की सरंचना का अध्यन करना है, आपको किसी प्लांट का क्या करना है, क्लासिफिकेशन करना है, अलग-अलग प्लांटों के बीच में आपको कम्पेरेटिव स्टडी, आपको तुलनात्म का अध सबकारी है हो सकते हैं यह फिकर आप समझते रहो समझने के बाद में लास्ट में क्या करना है इसका श्क्रीन सोट लेकर वैसे भी लिख सकते ओए वीडियो को तौन कोई दिक्कत वारी बात नहीं अब देखो अब आपन जब हर्वेरियम बनाएंगे तो अपने को क्या क्या उपकरण चीए हर्वेरियम बनाने के लिए अपने को साधन क्या क्या चीए आज वाले वीडियो को पूरा देखना आप वीडियो के बाद मैं कुछ फोटोग्राप्स डालूंगा जिसमें आपके बोटनिकल गार्डन के कुछ कुछ वर्वेरियम बगर ये फोटोग्राप्स जूहोंगे तो आप देखना आपको किस तरसे हर्वेरियम बनता है वो आपको नज़र्आएगा तुम्हश्जें क्या चीए किसी भी प्लांट को जैसे मालब मेरे को पता ज लाए कि मेरे खेत में एक एक ऐसा प्लांट है जि खुर्पी के निकालने के चर्पाइब निकालने के बाद ठीड निकालने के लैंग ब데 तो मैं चक्ञेन गई कैंची के दुआरा मैंने क्या किया हूँ उसकी टहनी काट लिया और काटने के बाद मैं आगे उसको काम में ले लोगा उसके बाद मैं जहां गया था वहां मैंने खुर्पी से उखाड लिया पेट गोया कैंची से काट लिया काटने के बाद मैं एक बोक्स होगा उस बोक्स के अंदर के सैड में आपके अलूमिनियम की फोईल लगी होगी और जिससे वो पोदा एकदम सुस्क नहीं हो मतलब वहाँ पर अपने आप नहीं सुके ऐसी विवस्ता उस माद्दे में होगी ऐसा मेरे पास है कि एक बरतन टाइप एक डबा होगा उसको बोलेंगे वैस कुलम क्या बोलेंगे वैस कुलम होगा मेरे पास उसके अंदर मैं उसको क्या क्या पोदे को पोदा को सुकने से बचाने के लिए पोदे को एक स्थान से दूसरे स्थान तक लाने के लिए मैंने वैस कुलम के अंदर पोदे को डाल दिया और यह मैं ले आया, अलूमीनियम का बना बोक्स होता है, इसमें डालकर मैंने क्या किया लिया, पोदे को ले आया, लेने के बाद, अब पोदे को मेरे को मेरी मर्जी से सुखाना है, पोदा ले आया, अपने आप न सुखे, मेरी मर्जी से सुखाना है, इसलिए अखवारों का और paper foil का इनका बना मेरे पास एक सादन होता है जिसको बोलते है पादप्रेश प्लांट को मेरे को क्या करना है दबाना है यह क्यूशन यहाँ से बनता है पादप्रेश की साइज होती है बारा गुना अठारा इंच का पादप्रेश होता है और आप इसको सेंटीमिटर में करोगे तो आप डाई से गुना कर देगो इंच को तो सेंटीमिटर में तबदिल हो जाएगा तो इसको डाई से गुना करते 30 और इसको डाई से गुना करते 55 से जाएगा तो 30 गुना 45 सेंटीमिटर का आपके पास में प्ल ही है वह हट जाएगी यह सब काम होगा और प्लांट एक पर्टिकुलर सेप में आ जाएगा त्रिपक जाएगा ऐसा मान लीजिए अब अगर कोई सेंपल बड़ा है मान लोगो कि इस बारा अठारा वाले साइज में नहीं आ रहा तो अपन क्या करेंगे इसको इसको वी है या डबलू है या एम है इनकी साइज में मोड लेंगे इसको ठीक है लेकिन कभी प्रक्तिक नहीं करेंगे सिंपल एक होइं करके इन साइज में मोड कर और क्या कर जाए है उस पैजत के अंदर उस प्लांट को दबा सकते हैं इतना काम कर लिया खुर्पी एक नंबर पहर दों नोटबुक में आपने क्या किया आपने ये कुछ चीजे लिख ली कि आपने कौन से स्तान से उठाया प्लांट को आपने किस तारिक को लिया प्लांट को उस प्लांट का नाम क्या है वानस पतिक नाम क्या है उस प्लांट का लोकल नेम क्या है ठीकर किस ने यहां पर कलेक्ट क कैसी है ऐसे कुछ बातें जो आपको वहां पर तुरंत नजर आई ऐसे आपने तुरंत क्या कर लिए ग्रफ नोट्बूक के अंदर क्या कर लिया आपने नोट कर लिया और कुछ जनरल चीजें जैसे मालों की पॉलिखीन है उन सब को डालने के लिए फिर आपके पास में को चि ठीक है और कुछ क्या चीजें ले सकते हो जैसे मालों की और क्या इन सब को डालने को थेला वगरा है इन सब को लिया जा सकता है ऐसी कुछ चीजों की आवसिकता पड़ेगी आपको अगर हर्वेरियम तयार करना है तो डेखो अब इतना मेटर पड़ा आपने इसमें से एक आत याद रखने वाड़ी की वह दोई बते हैं पर्सन दोई चीजों से बनेगा क्या शापरेगा एक बनेगा कि सब किस ने दिया सब दूसरा बना पहला हर्वेरियम कहां बना कि सब कित्ने हैं बांके इसे नॉर् Tara कित और की सब चीजए ऐसे और्मल hello जो आपको easily याद रह जाएंगे ठीक है इतनी बाती भी अब आगे देखो आगे बढ़ते हैं फर इतना काम किया करने के बाद में आगे पॉइंट पर चलते हैं अगला पॉइंट अपन क्या करेंगे अब इतना काम करने के बाद जब आपको सेंपल को collection करना है जब आप लेने पहुंचे तो आपको वास्ता में देखा जायते हर्बेरियम बनाने के लिए किस किस प्रोसेस से गुजरना होगा क्या क्या काम करना होगा आपको उस काम की मैं यापर आपको प्रकरिया बता रहा हूँ देखो प्रोसेस में क्या करेंगे समझना इस बात को डंक से समझना ब अपने क्या कर दिया, प्रेशिंग कर दिया, प्लांट को क्या कर दिया, दबा दिया, दबाने के साथ साथ प्लांट क्या हो रहा है, समझ ले ना सारी चीज़े, साथ साथ में क्लियर हो रही है, ड्राइंग हो रहा है, प्लांट क्या हो रहा है, सूक रहा है, सूकने के साथ कम वहने के बाद क्या करते हैं माउंटिंग करते हैं मांटिंग किस थे उपर करते हैं इतना काम वने के बाद यह लिखा है क्या उसके लक्षन बगर है क्या कुछ चीज़ें अपने को थड़ी बहुत मिल गई उसके बाद अपन क्या करेंगे कि फीलिंग ओफ क्या करेंगे इस पे सिमेन करेंगे अगला क्या करेंगे फिर इसको क्या करेंगे एक अलमीरा के अंदर स्टोर कर देंगे और लास्ट में क्या करना पड़ेगा इसका मेंटिनेंस करना पड़ेगा इसका रख रखाव करना पड़ेगा इसके इंदी सब्स लिख लेना collection का मतलब संग्रे किया praise का मतलब उसको दबा देते है पादब praise करते है drying का मतलब उसको सुका लेते है positioning मतलब उसके chemical का छिर्काव करते है जैरिली चीजों के दुवारा कुछ कीट वगरा हो insect के अंडे वगरा हो तो बहट जाए mounting का मतलब उसको स्टोर कर लिया सरक्सित कर दिया और maintenance का मतलब उसका फिर रख रखाव किया गया अब इतने काम अपने कर लिया देखो collection किया अपरेसिंग की drying की poisoning हो गई इतना काम कर लिया अपने drying तो गो गया था यहाप पादब प्रेस के साथ में drying वाली प्रक्रिया हो रही है अब यहां से थोड़ा सा ओड़ डिटेल में पढ़ लेते हैं इतने काम तो तो लोग करे रहे हैं यह तो दो इसी काम में आ गयते हैं पादब का collection किया और उसको पादब प्रेस के दवारा दबा दिया जिसकी साथ होती है बारा गुना अठारा इंच दबाने के बाद अब अपन क्या करेंगे यह जो drying का काम है मतलब जो अपना specimen है उसको अपने को प्रतिरिपों क्या करना है सुखाना है सुखाने के लिए क्या करेंगे यह बढ़िया चीज़े है आपर temperature आपके पास में 60 degree है 4 से 6 गंटे का समय है तो उस दोरान आपका जो plant है जो लेक के आए है root है stem है जो भी आपके पास है वो क्या करेगा इतने देर में सूख जाएगा इस temperature के साथ में इतने समय के लिए उसको छोड़ा आपने दिया तो plant सूख जाएगा अब यह मालो आपके पास में cutting है यह कोई plant की cutting है आपके पास में और आपने इसको पादप्रेस से दबा दुबा के सुखा सुखा के इतना सारा काउँ आपने कर लिया अब आपको क्या करना है हर्बेरियूम तयार करना है इसका क्या करना है हर्बेरियूम तयार करना है तयार करने के लिए क्या करते हैं हर्बेरियूम का मतलब एक सीट होती है यह सीट है जी हर्बेरियूम का मतलब है एक पेपर है वाइट पेपर है मोटा सा सीट है ठीक है जिसमें अपन को प्लांट को प्रेश किये वे प्लांट को सुखाये वे प्लांट को यहाँ पर implant करना है mounting करने है यहां से लेकर मैं यहां तक लगूँगा यह प्रक्रिया mounting हो जाएगी लेकिन थोड़ा सा इसके बारे में समझो यह जो है अर्बेरियम इसकी जो साइज होती है वो लंबाई यहाँ पर साढ़े सोडा इंच और यह वाली है साढ़े गैरा ठीक है कई 12-17 भी मिलती है पर यह आपको याद अख लेनी है साढ़े गैरा से साढ़े सोडा इस साइज की तभी तो देखों यहां पर 12-18 था तो यह गर इसी में इंप्लांट करना अपने को तो इतना छोड़ा सा बढ़ा होगा तो इजिली यहां पर आजाएगा तो 12-18 तो पादप्रेस की साइज है और 11-16 की साइज है इंच में है यह आपको कर संटिमेंटर में बदलना है तो डाई से गुणा कर लेना 11-16 से साइज सोड़ा क्या जाएगा यह यह जाएगी इसकी हर्बेरियम की साइज अब इस हर्बेरियम के उपर जो लिखा होता है वो जिस भी डिपार्टमेंट में डिपार्टमेंट ओफ बोटनी जैसे मैं पोदार कोलेज से पढ़ाऊं तो मैंने यहां पर लिख दिया पोदार कोलेज यहां पढ़ाया भी है मने नवलगड डिपार्टमेंटों बोटनी पोदार कोलेज नवलगड लिख दिया है यहां पर ठीक है अब यह तो मेरा प्लांट है ठीक है मैं इस प्लांट की यहां से लेकर यहां लगँगा इस प्रकरिया को बोलेंगे मांटिंग ठीक है इस प्लांट की मांटिंग करने से पहले समझना इस बात को इस प्लांट की मांटिंग करने से पहले मैंने इस प्लांट को ट्रे में डाल दिया इस ट्रे के अंदर गोंद बिचा रखा है मैंने ठीक है और उस गोंद के अंदर क्या डाल रखा है गोंद के अंदर मैंने HGCL2 भी डाल रखा है Mercury Chloride जिससे क्या होगा कि plant में कोई insect वगरा अगर आ गया हो कोई bacterial growth वगरा हो रही हो तो वो यहाँ पर मर जाए, nest हो जाए यहाँ पर मैंने डाला plant को यहाँ से उठा के यहाँ रखा और ऐसे किया तो इसका मतलब नीचे की सेड में उसकी क्या लग गया, गोंद लग गया फेवी कोल माल लो और उसको यहाँ से उठा कर यहाँ रख दिया यह रख दिया इसे चिपका दिया इसको इसका मतलब मेरा हर्बेरियम फिक्स हो गया है अब यह जो कोने वाड़ा स्थान बचा राइट एंड का यहां की साइज होती है तीन इंच पांच इंच तीन बाई पांच का स्थान है यहां पर मैं कुछ चीज़े लिखूंगा इस तीन बाई बाच वाड़े में मेरे को कुछ चीज़े लिखनी पड़ती है जो की प्लांट की होती है जैसे मने क्या लिखा है आपर क्या क्या लिख सकते हूं मैं लिख सकता हूं मैं क्या लिख सकते हैं पहला किस संग्राले में है यह अलागि यह नाम यहां पर आ गया लेक इस family से belong करता है लीलियसी का है再见 का है फेथी का है जो भी फेमिली का नाम लिख दिया उसके बाद में इस plaint का कह लिखा बोटेनिकल नाम लिखा को उसके बाद में किस इस्तान से लिए the new उस इस्तान का नाम कृष उसके बाद में संग्रय कब मैंने कलेक्ट किया इसको उसकी दिनांग लिखी है आपर उसके बाद में इसका आवास कैसा है जीरोफाइटिक ब्लांट है हाइड्रोफाइटिक ब्लांट है अब किस कंडिशन का है किस आवास का है वो मैंने आपर लिखा इसके बाद इतना सब ल इन को संग्र यह अपने बन गई एक हर्वेरियम बन गई गई ठीक है आगे चलते हैं अब तक अपने कितना काम कर लिया प्रोसेस पे चलते हैं अपने सबसे पहले collection को निकले थे अपने collection कर लिया फिर अपने पादप प्रेस की size 12 गुन 18 से पादप प्रेस कर दिया उसके बाद में अपने सुखाया सुखाने के लिए temperature 60 और 4-6 गंठे चीए थे अपने पास में उसके बाद में poisning poisning का मतलब अपने ट्रे है अपने पास के इसका labeling का मतलब ये सारा काम कर दिया और उसके बाद में अपने को क्या हो गया identification हो गया क्या हो गया identification हो गया कि अपने को इस प्रकार से इस plant की ये classification एक तरह के से मोटा मोटा अपने को इस plant के बारे में ideal लग गया जांच परताल हो गया ठीक है आगे देखते हैं अब आता हूं आप इसका screenshot लेकर जैसे भी आप नोट करें इसको मैं एक बार रहन देता हूं इसमें प्रक्रिया को आपको समझने में आसानी रहे दुबारा से इतना सब काम करने के बाद में ये एक नया तरीका है देखो पढ़ने का अपने बोर्ड से पढ़ते ही पढ़ते हैं अभने को किया करना एं फिलिंग ऊप श्पेसीमें या प्लांट का रखड़र खाव करना है उसको रखड़ adds कैसे करेंगे तो बडरी सारी अलमारी होती है तुझी कैसे मालो ये अलमारी है और इस अलमारी में ये खाने है इस लगार यहां ठीकात चीत gathered मैं मैं यह नहीं पर whiskey हर्वेजियस सीट्य को मानने यहांपर इसको रख कि थीक है उसके बाद माल उरेंन कुलेट सी ин fine के मेरी को प्लांट मिले तो मैंने यहां पर मर में सक करके ह्ए यह मी पास उस मैं प्लांट उख यह रखता जाओंगा अब देखो लेकिन इस Almira में रखने से पहले भी क्या करेंगे फिलिंग ओब स्पेस्मेन ये डाल रहे हैं अपने या पर अपने क्या करेंगे सबसे पहले 2% HGCl2 का चिर्काव कर देंगे याँ पर जिसे कोई कीडा वगरा कुछ नहीं रहे हैं इंसेक्ट वगरा के एंग वगरा कुछ नहा सकते मुक्त इन्सेक्टिसाइड जैसे मालो डी डी टी वगरा है ठीक है जैसे मालो PDB पेरडाई क्लोरोबेंजिन ठीक है इस प्रकार से डाल सकते हैं और इसके साथ साथ में कुछ फंजिसाइड पर डाल सकते हैं फंगस वगरा की ग्रोथ ना हो यह सब अपने इसमें छिड़क दिया तो सरक्षित कर लिया करने के बाद क्या करना है आपको मैंटिनेस रखना है मैंटिनेस का मतलब हर एक देड़ मैने में अपने धूप लग जाए तो प्लांट वगर्ण पर कुछ और चिड़क नहीं दिक्कत ना आए वह सुके ना वह खराब ना वह सुकना तो खहर है लेकिन खराब नहीं हो प्लांट और इसी कंडिशन के अंदर प्लांट पढ़े रहे हैं जब भी आप उस पेपर को उठाओ उस सीट को उठाओ तो आपको इसली वह नजर आजें यह अलमिरा की साइज कैसे का डाइगरा पर्मुक हर्बेरियम पहला प्रोयल बोटेनिकल गार्डन क्यूं इंगलेड करीबन पचास साथ लाग पादगों को यहां पर संग्रह है हर्बेरियम का संग्रह कलेक्शन वेपर दूसरा इंडियन बोटेनिकल गार्डन करीबन पत्चीस लाग के आसप्रास का संग्रह है यहां पर तो यह जो है न यह वाला याद रखना है सबसे बड़ा पूरे विश्वय में सबसे बड़ा कोई हर्बेरियम है तो वो है रोयल बोटेनिकल गार्डन क्यूं इंग्रेंड सबसे बड़ा हर्बेरियम आपर है यह वाला ठीक है आगे देखते हैं अब यह वाली प्रक्रिया होई थी आपको क्लियर हैं मैं कुछ और पंडामेटल चीज़े हैं इससे समंधित वो बता देता हूं आपको संथ करपा वायलोजी क्लासेज अपना चैनल का नाम है अभी सब्सक्राइब नहीं किया तो कम से कम सब्सक्राइब कर दो कुछ लोगों को सेर कर दो मैं चाहता हूं अजरिक सब्सक्राइब हो जाए तो अपने फिर लाइव पड़ाएं आप सब लोग सेव करो के हो जाएगा सब्सक्राइब कर वाई सकता है उस बोस तो लगता नहीं मोबाईल पर अब देखो यहाँ पर भारत के प्रमुख हरबेरियम अपने को देखने है भारत में जो हरबेरियम है इसकी सुरुवात की गई थी BSI द्वारा Botanical Survey of India की द्वारा जिस तोर से अपने 5 Botanical Garden पढ़े थे वैसे अपने को पांच हरबेरियम पढ़ने है पांच अपने को क्या पढ़ने है हरबेरियम पढ़ने है अब देखो वो था आपने ट्रिक क्या इंडियन नेसन से वनस्पति से इंडियन नेसन से ला वनस्पति लाल ऐसा आपना ट्रिक था यहांपर ट्रिक की आवसिकता नहीं है आपको इसली आज देंगे चोथा दिलिली उन्षीटी है रव पंचवा राhatान उन्षीटी है जिसमें सबसे बड़े हर्वेरियम का कलेक्शन है बाकी पांच के करम में आपको बता रहा हूँ सबसे पहला है The Central National हर्वेरियम कोन सा वो इक कलकता वाला बोटनिकल गार्डन था कोन सा इंडियन बोटनिकल गार्डन वो था ना जो उसमें सिवपूर कलकता में पहले वड़ा सबसे बड़ा तो जहां पर यह बोटनिकल गार्डन होगा वही पर प्लानेट का कलेक्शन होगा तो वही पर हर्वेरियम easily मिलेगा तो वही है यह the central national हर्वेरियम इसी बोटनिकल गार्डन के अंदर हर्बेरियम का निर्मान कर दिया गया था कब किया गया था ये ये किया गया था सत्रा सो तिराणम के अंदर और किस ने किया था जिस ने किया था उसका नाम है विलियम रोक्सबर्ग इसको फादर ओफ हर्बेरियम भी बोला जाता है जिस तरह से विश्व का सबसे बड़ा रोयल वोटिंगल गार्डन था रोयल वोटिंगल गार्डन वाला हर्वेरियम था इसी प्रकार से यहां पर एसिया का इंडूस्तान नहीं एसिया का सबसे बड़ा हर्वेरियम आशए का सबसे बड़ा हर्विरियूम इंडिया नहीं ये इस या का और इसके अनरे इंडूस्तान नहीं है और अलग लग देशों के भी कलेक्शन ये आपर इस प्रकार के प्लांट एंजियो प्लांट नाचनल नंशचनल हर्विरियूम है पहला यह पहला वही है महां से आद रखोगे ना तो इंडियन नेशन से ला तो इंडियन वोटनियल कार्टन था ना जिसका नाम जग्दी संद्र बोस हो गया था वह वाला है यह सेंट्रल नेशनल हर्गेरियम वही कलकता सिपपुर ठीक है दूसरे नमर का पहले वाला तो सेंब ही और दूसरे नमर का है उसको अपन पढ़ते हैं दूसरा है आपका रास्ट्रिये वहां दूसरा क्या था कहां पर था रास्ट्रिये था नेशनल वाला था तो यहां भी वही है रास्ट्रिये है आपका वानस पतिक सोद सैंस्तान लखनव वहाँ भी वह था दूसरे नंबर वड़ा भी सेम है याद रजाएगा आपके पहले वही सेम हो आपर सिप वड़ा दूसरा याँ पर कुण से है वह लखनव वड़ा है ठीक है इसकी स्थापना याद अख लेना के वल कब हुई थी 148 के अंदर तीसरे नंबर का है यह अलग है कुछ ठीक है इंडियन वनस्पति से ला इंडियन नेशन से ला तो ला वाला था लोईड था वाँ पर और यहाँ पर याद करना आपको यहाँ पर याद करना है वन अनुसंदान सैंस्तान पादप संग्राले देरादून वहाँ दाजलिंग का था है यहाँ क्या रख लेना आपको देरादून का रख लेना है ठीक है कब 1814 में शुरूब आ था लेकिन इसको दुबारा से सूव्यवस्थित किया गया है कब किया गया इसको दूबारा से 28 है इसको देखना पुरेगा गया गया hada इसको दूबारा से सूव्यवस्थित करना पड़ा था यह यह था कुछ पहले शुरूआथ हुई थी इसको सूव्यवस्थित किया था अब देखो इंदुस्तान के अंदर एश्या में सबसे बड़ा ये वाला इंदुस्तान का भी सबसे बड़ा ये वाला इसके बाद में दो नमबर पर कोई आता है तो ये ये आता है दो नमबर बड़ा ये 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 है दिरूर ये वाला दो लेकिन यह वाला है दो नमर का जो सबसे बड़ा चोत्य नमबर पर डैली इनिशिटी और पांचवे नमबर पर राजस्तान इनिशिटी ठीकर पहला सेंट्रल नेश्टनल सिखपूर वाला दूसरा राजस्ते वानस्पतिक लखनव वाला तीसरा वनसंदान सहिस्तान पादप स यह सब पांचों के पांचों आपको याद रखने है भारत के प्रमुख सबसे बड़ा यह है दो नमर वाड़ा यह है ठीक है यह सारे के सारे क्या हो गए है भारत के प्रमुख है जो हर्बेरियम है जो पादब संग्राले है जहां पर प्लांट का संग्रा है वो सब हैं यहा मांस्त है जो classification है वो किसका है बेंथम हुकर का है यह भी याद रखने में बात है कि मैक्सिमम हर्भेरियम पर जो क्लासिफिकेशन है बेंथम हुकर का है उसके पीछे दो कारण देखो एक कारण तो क्या मिलेगा कि यह जो बेंथम हुकर का या जितने भी प्लांट का कलेक्शन है ये सब UK के वस्में है UK के हाथ में है और ये बेंथम उखर भी UK का ही था तो ये दो मुख्य कारण हो सकते हैं जिसके दोआरा ये जो मेक्जिमम है बेंथम उखर का कलाशिफिकेशन ही आता है इस टोपिक में इतना ही अगले टोपिक के साथ अपन दो टोपिक और बस्ते हैं म्यूजियम और जू उनको अगले टोपिक में देखेंगें नन्यवाद नमस्कार